नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब स्टूडियो इंडिया-आजकल से सुनील कुमार आपके सामने एक दिलचस्प खबर लेकर आया हूं और हिंदुस्तान के बाकी बहुत से पहलुओं से उसका एक रिश्ता जोड़ने के लिए भी। हिंदुस्तान में ज्योतिष विद्या पे लोगों का बड़ा यकीन है। लोग बात बात में कहीं हाथ दिखाने पहुंच जाते हैं, कहीं कुंडली दिखाने पहुंच जाते हैं, कहीं ग्रह दशा दिखाते हैं और तो और सड़कों के किनारे एक छोटे से पिंजरे में एक तोते को लेके एक ज्योतिष बैठे दिखते हैं जो कई तरह की चिट्ठियां रखते हैं और आप जाकर बैठें, कुछ भुगतान करें, ज्योतिषी तोते को बाहर निकालता है, उसके बाद वो तोता एक लिफाफा खींचता है और उसको पढ़ के ज्योतिषी जो है वो आपका भविष्य बताता है। तो ज्योतिष विद्या पे लोगों का बड़ा यकीन है। लोगों का ये मानना है कि लड़का या लड़की मांगलिक होते हैं और जाने कितने लाख किलोमीटर दूर का जो मंगल ग्रह है वो वहाँ बैठे-बैठे लोगों की ज़िंदगी में यहाँ जहर घोलते रहता है कि मांगलिक है, गैर मांगलिक से शादी जीना हराम कर देगी। तो मांगलिक लड़की से लड़के से शादी करने के पहले लोग सौ बार सोचते हैं। ऐसे कई तरह के पाखंड इस देश में चलते रहते हैं। आप शादी के इश्तहारों के पन्ने अगर देखेंगे अखबारों में तो उसमें मांगलिक, गैर मांगलिक, मांगलिक दोष, मांगलिक दोष नहीं चाहिए, ये भरे रहता है। आधे विज्ञापन गोरे रंग से भरे रहते हैं, आधे विज्ञापन मंगल दोष से भरे रहते हैं। कुछ इस किस्म का यह देश है। ऐसे देश में एक नई खबर आई है, बहुत ही दिलचस्प खबर है वो। हिंदुस्तान की फुटबॉल टीम के कोच क्रोएशिया के हैं, नाम है उनका इगोर स्टाइमाक। अभी एक भांडाफोड़ हुआ है कि हर मैच के पहले वो एक ज्योतिषी को अपने खिलाड़ियों की जन्म तारीख, जन्म की जगह, जन्म का समय, एक किस्म से उनकी कुंडली भेजते थे। ज्योतिषी उनको राय भेजता था कि कौन सा खिलाड़ी इस मैच में खिलाना चाहिए। वो मैच का समय भी भेजते थे कि इस तारीख को इतने बज के इतने मिनट पे ये मैच होगा, आप बतलाएं कौन सा खिलाड़ी सही रहेगा, कौन सा नहीं रहेगा। तो एक ज्योतिषी की राय पर टीम सेलेक्ट होती थी हर मैच के पहले। हर मैच के पहले कोच इस तरह से ज्योतिषी को भेजते थे खिलाड़ियों के नाम, उनकी जन्म तारीख, स्थान, समय, और ज्योतिषी तय करके बतलाता था कि कौन से खिलाड़ी ठीक रहेंगे आज के लिए, इस मैच के लिए, कौन से बहुत अच्छा खेलेंगे। किसी में कॉन्फिडेंस कम करने की ज़रूरत है, ओवर कॉन्फिडेंट है वो। किसी में उसका एवरेज से भी ख़राब दिन है, आज के लायक नहीं है। किसी के बारे में यह है कि आज के लिए हम इसके नाम की सिफारिश नहीं करेंगे, इस किस्म का। ये भयानक खबर है ये। और ऐसे सैकड़ों मैसेज, ऐसे सैकड़ों संदेश इस कोच और इस ज्योतिषी के बीच में आए गए हैं। ये गजब का हाल है ये। इसको इंडियन फुटबॉल फेडरेशन की तरफ से 15-16 लाख रुपए भुगतान किया गया है टीम में खिलाड़ियों को छांटने के लिए कि ग्रह दशा के हिसाब से इस तारीख के इतने बचे के इस मैच में कौन सा खिलाड़ी ठीक रहेगा, कौन सा नहीं रहेगा। मैं उसका नाम भी देख रहा हूँ ज्योतिषी का, शर्मा नाम के ज्योतिषी हैं, भूपेश शर्मा नाम है उनका। और ये विदेशी कोच है फुटबॉल टीम का, ये खुद इनसे नहीं मिला था। फुटबॉल फेडरेशन के सेक्रेटरी जो हैं उन्होंने इस कोच को इस ज्योतिषी से मिलवाया था कि इसकी आप राय लीजिए खिलाड़ी छांटने के लिए, इनकी राय बहुत काम आएगी। उन्होंने अभी इंडियन एक्सप्रेस ने जो रिपोर्ट की है तो उस पदाधिकारी ने ये माना भी है। कुशाल दास है उनका, उनका नाम है, जनरल सेक्रेटरी हैं football, all India football federation के महासचिव कुशाल दास। उन्होंने ये माना है कि हाँ, उन्होंने ही कोच की मुलाकात इस ज्योतिष से करवाई थी। गजब का हाल है। अगर फुटबॉल की टीम इसी तरीके से सेलेक्ट की गई है, मैं नहीं जानता हूँ उसका नतीजा क्या निकला है, अगर वो जीत भी गई हो, हार भी गई हो, उससे मेरी सेहत पे और मेरी सोच पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो फिर ये बीसीसीआई जो है, ये क्रिकेट की टीम छांटने के लिए बड़े-बड़े सेलेक्टर और बड़े-बड़े कोच और सेलेक्टर जो हैं वो सेवन स्टार होटलों में ठहर रहे हैं और वो हवाई जहाज़ के बेहतर सीटों पर बैठकर दुनिया भर में जा रहे हैं और खूब सारा पैसा पा रहे हैं। इसकी ज़रूरत क्या है? और मैं ये सोच रहा हूँ कि कोटा राजस्थान का, जहाँ पर बच्चों को कोचिंग फैक्ट्री में कच्चे माल की तरह ढाला जाता है और उधर से इंजीनियर, डॉक्टर ऐसे कॉलेजों में दाखिला के लायक बनाकर निकाला जाता है, क्यों ऐसा किया जाता है? क्यों भारत सरकार ऐसे ही ज्योतिष जो हैं ऐसे ही ज्योतिषियों की राय लेकर क्यों नहीं छांट लेती लोगों को? UPSC के इम्तहान क्यों होते हैं? गरीब बच्चे उसमें बराबरी नहीं कर पाते, गांव के देहात के गरीब बच्चे उतनी तैयारी नहीं कर पाते, कोचिंग नहीं ले पाते। तो UPSC भी इसी तरह से छांट लिया जाए, ज्योतिषी जो हैं उनको बैठा दिया जाए, कुछ हस्तरेखा विशेषज्ञों को बैठा दिया जाए, कुछ अंक ज्योतिषियों को बैठा दिया जाए, कुछ फेस रीडिंग करने वालों को बैठा दिया जाए, और उसके बाद भी अगर कोई कमज़ोर लगते हैं तो उनके लिए एक और पंडितों का एक शामियाना और बना दिया जाए, जहां वो किसी तरह से ग्रह शांति कर सकें, किसी तरह की शुद्धि कर सकें और छांटे गए कैंडिडेट को बराबर कर सकें। क्यों ऐसा नहीं किया जाता है? अभी मैं देख रहा था इस समाचार को, तो जो the National Council for Indian System of Medicine NCISM है, जो भारतीय चिकित्सा पद्धतियों के लिए जो बोर्ड बना हुआ है, उस बोर्ड ने अभी Bachelor of Ayurvedic Medicine in Surgery के कोर्स में उन्होंने एक ऑप्शनल कोर्स चालू किया है आयुर्वेदिक ज्योतिषी का। यानी ज्योतिषी पढ़ के वो लोग पता लगाएंगे कि आयुर्वेद के हिसाब से बीमारी कौन सी है, क्या है, क्यों है, इसकी शिनाख्त में, इसके डायग्नोसिस में मदद मिलेगी। ऐसा ज्योतिषी पढ़ा रहे हैं मेडिकल कॉलेज के साथ में। और भी कई जगह ऐसा चल रहा है। मध्य प्रदेश में एक हंगामा उड़ा था जब पतंजलि के एक सेंटर ने ये कहा था कि वो सरकारी अस्पतालों के मरीजों को ज्योतिष ज्ञान के हिसाब से उनकी बीमारियों के इलाज में मदद करेंगे। बाद में खैर मध्य प्रदेश सरकार ने कहा कि ये उसकी योजना नहीं है, वो ऐसा कुछ नहीं कर रही है। एक योग केंद्र है भोपाल में, उस योग केंद्र में पतंजलि के लोग ज्योतिष विद्या से लोगों की बीमारी और दूसरी चीज़ें इसके बारे में पता लगाने वाले हैं। लेकिन कहीं ना कहीं आयुर्वेद के साथ इसको जोड़ दिया जा रहा है, किसी और भारतीय चिकित्सा पद्धति के साथ इसको जोड़ दिया जा रहा है। जगह जगह देश के बहुत सारे विश्वविद्यालयों में, जिसमें इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी भी है, इग्नू, उसमें भी ज्योतिष का कोर्स कराया जा रहा है। एक प्रोफेसर यशपाल थे यहाँ पे, बड़े वैज्ञानिक चेतना संपन्न व्यक्ति थे, बड़े शिक्षा शास्त्री थे। और अगर आप लोगों को याद ना हो तो छत्तीसगढ़ में जब अजीत जोगी के मुख्यमंत्री रहते हुए निजी विश्वविद्यालयों का एक सैलाब आ गया था, एक एक स्कूटर के डिक्की में एक एक विश्वविद्यालय चल रहा था जिस समय, ऐसे निजी विश्वविद्यालय खुले थे, उनके खिलाफ प्रोफेसर यशपाल सुप्रीम कोर्ट तक गए थे और वहाँ से सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ये सारे विश्वविद्यालय खारिज हुए थे, दुकानदारी बंद हुई थी। मुझको भी उनके साथ एक हफ्ता रहने का मौका मिला था दिल्ली के एक वर्कशॉप में, साइंस राइटिंग वर्कशॉप थी, विज्ञान का नज़रिया था उनका।
उन्होंने कहा कि ये इस किस्म का पाखंड हिंदुस्तान में हो रहा है कि लोग विज्ञान और टेक्नोलॉजी का आनंद पूरा पा रहे हैं, लेकिन वैज्ञानिक सोच होते चले जा रहे हैं और ये ज्योतिष जैसा पाखंड इस देश में पढ़ाया जा रहा है, उन्होंने कहा था। आज मैं कहूँगा तो मुझको कुछ लोग भारत के गौरवशाली इतिहास का विरोधी करार देंगे, कुछ लोग इसको हिंदू धर्म से भी जोड़ लेंगे कि ये हिंदू धर्म के विरोध की बात है। लेकिन सवाल ये उठता है कि ये अंधविश्वास कब तक चले और कहाँ तक चले, कहाँ पे इसको इजाज़त दी जाए? क्या खेलों के लिए खिलाड़ियों को छांटना जो है इसको ज्योतिषी तय करने लगेंगे? जो कर रहे हैं अभी, जो हुआ है, 15-16 लाख रुपया फुटबॉल फेडरेशन में ने पेमेंट किया है इसका। मुझको ऐसा लगता है कि इसके ऊपर एक कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए और इन लोगों से वसूली करनी चाहिए। कुछ अरसा पहले ऐसा ही एक और पाखंड और अंधविश्वास आपको याद होगा। ये 2022 की बात है, अप्रैल की। सीबीआई ने कोर्ट में एक चार्जशीट पेश की, जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है इंडिया का, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज बड़ा है, लाखों करोड़ रुपए का वहाँ कारोबार होता है शेयरों का। उस स्टॉक एक्सचेंज की जो सीईओ और एमडी थी चित्रा रामकृष्णा, चित्रा रामकृष्णा नाम की महिला इसकी मुखिया थी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की। उसके खिलाफ सीबीआई ने कोर्ट में एक केस फाइल किया कि इसने मुखिया रहते हुए एक किसी बाहरी व्यक्ति को यहाँ की गोपनीय जानकारियां भेजी और उस व्यक्ति के कहे हुए इसने स्टॉक एक्सचेंज के भीतर किसी एक व्यक्ति को सारे नियम तोड़ते हुए करोड़ों रुपए तनख्वाह पे रखा, उसको अंधाधुंध प्रमोशन दिए, उसको अंधाधुंध अधिकार दिए। इस किस्म की बात सीबीआई ने कोर्ट में कही है। ये अभी के है 2022 की। ये मामला अगर आपको याद होगा, इसका भांडा ऐसे फूटा कि ये चित्रा रामकृष्णा नाम की महिला जो है, इसका ईमेल अकाउंट ऐसा पकड़ाया जिसमें ये किसी को योगी मानती थी, मानती थी ये कि हिमालय का कोई योगी है। उस योगी को स्टॉक एक्सचेंज की सारी गोपनीय जानकारी भेजती थी। फिर वो योगी इसको सुझाता था कि तुम एक काम करो, तुम इस आदमी को चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर बना दो, सीईओ बना दो, मुखिया बना दो। तो ये उसको अपॉइंट कर लेती थी, उसकी इतनी तनख्वाह कर दो, उसको ये प्रमोशन दे दो, उसको इंक्रीमेंट दे दो। ये योगी बताता था क्या क्या करना है। योगी को स्टॉक एक्सचेंज की सारी गोपनीय जानकारियों की खबर यही उसकी मुखिया चित्रा रामकृष्णा देती थी। और चित्रा रामकृष्णा से जब बयान लिया गया तो उसने कहा कि हिमालय में बसा हुआ एक योगी है जो मनुष्य नहीं है, जो अदृश्य है, जो अलौकिक है, जो अलौकिक और दैवीय ताकत है, और उस योगी से मैं मार्गदर्शन प्राप्त करती हूँ, उससे मार्गदर्शन प्राप्त करके मैं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज चलाती हूँ। सीबीआई को शक ये है कि जिस आदमी के प्रमोशन की बात इस तथाकथित योगी के भेजे गए ईमेल में सुझाई गई थी और जिसको करोड़ों रुपए सालाना की तनख्वाह पे चित्रा रामकृष्णा ने रखा था, ये यही राम, यही आदमी है जो योगी के नाम से चित्रा रामकृष्णा को झांसा दे रहा था। खुद ही योगी बनकर ईमेल के जवाब दे रहा था चित्रा रामकृष्णा को, खुद ही कह रहा था कि इस आदमी को तुम आगे बढ़ाओ, इस आदमी को नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के ऊंचे ओहदे पे रखो, इस किस्म का। तो ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का हाल है, जहां देश की अर्थव्यवस्था का एक बड़ा कारोबार हर दिन होता है, हर मिनट होता है, जहां लाखों करोड़ रुपए का न्यारा वारा एक दिन में होता है, वहां पे अंधविश्वास पाखंड का ये हाल है। इधर अंधविश्वास और पाखंड का हाल फुटबॉल के सिलेक्शन में आपको देखने मिला। अब मुझको लगता है कि जो पांच राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं और ख़ासकर बीजेपी जितनी मेहनत कर रही है कैंडिडेट छांटने में, और वो छांटने का काम कहीं से पूरा नहीं हो रहा है, तो क्यों नहीं ज्योतिषियों को दे दिया जाए, सारी कुंडली दे दी जाए सारे लोगों की, बीजेपी के सारे जो अर्जी देने वाले लोग हैं इनकी कुंडली दे दी जाए उनको और कहा जाए कि आप जीत की संभावना बता दो। तो ऐसा ऐसा भी करके देखा जाए, कुछ सीटें जहां पे नहीं बन रहा है उन पे ज्योतिषियों की मदद ली जाए और देखा जाए कि इस चुनाव में क्या उनकी राय निकलती है। वैसे मुझको ये याद पड़ रहा है कि केदारनाथ में दस बरस पहले जो बाढ़ आई थी, जिसमें हजारों लोग मरे थे, जिसमें दसियों लाख लोग बेघर हुए थे, दूर दूर तक चले गए थे, लाशों का अभी तक ठिकाना नहीं है, तबाही हुई थी, बस्तियां उजड़ गई थीं, ऐसा जो सब हुआ था शायद किसी ज्योतिषी ने उसकी भविष्यवाणी नहीं की थी। ये जो आपको ध्यान है, एक बाबा है अभी, एक नौजवान लड़के किस्म का बाबा है, जो शोहदों किस्म की बातें करता है, जो किसी का पर्चा बनाता है, किसी को धमकी देता है कि तुम्हारे होटल के कमरे का नंबर बताऊं क्या, किसी को कुछ धमकाता है, किसी को कुछ धमकाता है। ध्यान है ना आपको? अभी इसके भाई ने एक दलित परिवार की शादी में जाके गोलियां चला दी या पिस्तौल लेके धमकाया लोगों को, गिरफ्तारी की नौबत आ गई, गिरफ्तार हो गया। ये बाबा को पता नहीं चला, अपने आप को एक अवतारी पुरुष की तरह बताता है जो नौजवान लड़का, इसको खुद को पता नहीं चला कि क्या होने वाला है। आपको ध्यान है, एक निर्मल बाबा नाम का पाखंडी था, वो इंटरनेट पर उसके कार्यक्रम में बैठने के लिए बुकिंग होती थी, लंबे समय पहले से हॉल में जाने के लिए बुकिंग होती थी, भुगतान करके, मोटा भुगतान करके टिकट लेके लोग वहाँ पे जाते थे। जिस समय उसका कारोबार बंद हुआ उसको पता नहीं लगा। जो बहुत ही बहुत ही त्रिकालदर्शी समझे जाते थे, आसाराम नाम का एक बुजुर्ग, उसका क्या हाल हुआ? अपने एक भक्त की नाबालिग बच्ची से बलात्कार करने के बाद दस साल से बलात्कार की कैद भुगत रहा है। वैसे आज शायद जमानत की सुनवाई है उसके सुप्रीम कोर्ट में। मैं नहीं जानता कि जज वकील इनमें से कोई ज्योतिषी से किसी से सलाह मशविरा करने वाले तो नहीं हैं, मुझको नहीं मालूम है। लेकिन हो सकता है कि बहुत सारे जज जो हैं वो भी आस्थावान हों, उनका भी ज्योतिष विद्या में विश्वास हो, उनको भी क्यों इतनी लंबी चौड़ी सुनवाई करनी चाहिए? उनको भी राय ले लेनी चाहिए कि ज्योतिष महाराज, ज्योतिषी जी आप बतलाओ कि इसमें मुजरिम कौन है, बेकसूर कौन है, झगड़ा टंटा ख़त्म करें तुरंत ही। कहाँ तक जाएगा ये देश? आप लोगों की वैज्ञानिक सोच को ख़त्म करने के तरह-तरह के रास्ते रोज ईजाद करते हैं, रोज। यही नतीजा है कि फुटबॉल फेडरेशन का एक हिंदुस्तानी पदाधिकारी एक विदेशी कोच को, क्रोएशिया से आया हुआ है वो, उसके देश में शायद ये पाखंड चलता भी नहीं होगा, उसको आप ले जाकर मिलवा रहे हो और इनसे आप राय ले हो। और सैकड़ों संदेश आए गए हैं हर मैच के पहले, हर खिलाड़ी के बारे में, और उस ज्योतिषी के कहे हुए टीम बनती है, तो चयन की क्या ज़रूरत है? और ये ज्योतिषी जो है ये तो दूसरी टीम को भी बेच सकता है, सीक्रेट सट्टेबाजों को बेच सकता है कि टीम में कौन रहेगा कौन नहीं रहेगा। महादेव ऐप पे सट्टा चलने लगेगा कि टीम में कौन है कौन नहीं है। हो सकता है चल भी रहा हो, मुझको नहीं मालूम है। इस रिपोर्ट के बाद देखना भी चाहिए सीबीआई को और दूसरी जांच एजेंसियों को कि क्या इस ज्योतिषी की लीक की हुई जानकारी से दूसरे टीम की के खिलाड़ी तय हुए, क्या उनको खबर लगी, क्या इसके आधार पर सट्टा लगा, ये देखना चाहिए। तो मैं चाहता नहीं था कि मैं पाखंड के बारे में हर तीसरे चौथे दिन आपके सामने कुछ बोलूं, लेकिन ये बिल्कुल नया मामला है, ताज़ा मामला है। ये ये मामला ऐसा है जिसमें पैसा मिल रहा है ज्योतिषी को खिलाड़ी छांटने का। हो सकता है कि ये फुटबॉल फेडरेशन की सिलेक्शन कमेटी के मुकाबले सस्ता पड़ रहा हो। क्या ज़रूरत है एडरेशन फेडरेशन की? ज्योतिषी को ही बैठा देना चाहिए पेवेलियन में, खिलाड़ियों के रूम में, वही छांट दे, चलो तुम चलो भीतर। वो छांट दे कि ये दस बारह ग्यारह जितने लोग लगते हैं उतने चलो तुम लोग। क्या ज़रूरत है किसी भी वैज्ञानिक और तकनीकी पद्धति को अपनाने की। सोचिएगा इस बारे में कि देश कहाँ जा रहा है। क्यों आप अपने बच्चों को कोटा भेजें, क्यों UPSC की तैयारी करवाएं, क्यों कोई भी काम करें मेहनत का, ज्योतिषी से पूछ लीजिए। ज़्यादा दूर नहीं है, सड़क किनारे कोई तोता ज्योतिषी भी दिख जाएगा, उससे पूछ लीजिए। और नहीं तो फुटबॉल फेडरेशन ने जिससे राय ली है, जिससे टीम अपनी सेलेक्ट की है शर्मा जी से, आप उनसे अपनी राय ले लीजिए। सोचिएगा इस बारे में, फिर किसी खबर को लेकर मैं आपके सामने रहूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं, आपको लगता है कि हम जिम्मेदारी की बात करते हैं, हम तर्क और तथ्य की बात करते हैं, तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइए, लाइक कीजिए, टिप्पणी कीजिए, अच्छी बुरी जो आपको लगे वो लिखिए आप। दूसरी बात, एक अपील है आपसे मेरी कि अगर आप दोपहिए पे चलते हैं तो हेलमेट लगा कर रखिए, चौपहिए में बैठते हैं तो आप सीट बेल्ट लगा कर रखिए, किसी हादसे की हालत में इन्हीं से आपकी जान बचती है। फिर मिलते हैं।